Hey guys, how are you all? स्वागत है आपका आपके अपने चैनल vocab बाबा के अंदर। तो आज हम आपके लिए एक वीडियो लेके आए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट confusing_words के ऊपर। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक, एग्जाम में डेफिनेटली इससे क्वेश्चंस बनते हैं और हमको डेली लाइफ के अंदर भी इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, वर्ड है प्रैक्टिस और प्रैक्टिस, एक में सी ई है और एक में एस ई है। पहले मैं आपको बता दूँ नाउन क्या होता है और वर्ब क्या होता है। नाउन किसी भी व्यक्ति, वस्तु या स्थान का नाम कहा जाता है नाउन, और वर्ब किसी भी काम का होना बताता है वर्ब। ठीक है फ्रेंड्स, नाउन क्या-क्या काम कर सकता है? नाउन सब्जेक्ट बन सकता है और नाउन ऑब्जेक्ट बन सकता है। ये काम है नाउन के। और वर्ब क्या बताएगा? वर्ब काम का होना बताएगा, काम चल रहा है वो बताएगा वर्ब। ठीक है, तो वर्ड देखते हैं। फर्स्ट वर्ड है प्रैक्टिस। ये प्रैक्टिस सी ई वाला जो है ना, ये हमेशा नाउन की तरह यूज होगा, और practice P R A C T I S E ये होगा वर्ब की तरह यूज। ठीक है, मतलब प्रैक्टिस सी ई वाला कभी ऑब्जेक्ट बन सकता है, कभी सब्जेक्ट बन सकता है। कैसे? एग्जाम्पल देखो, आई हैव डन प्रैक्टिस, मैंने प्रैक्टिस कर ली। देखो क्या है, डन वर्ब है और वर्ब के बाद उसका ऑब्जेक्ट आता है, तो प्रैक्टिस यहाँ किस रूप में आया है? ऑब्जेक्ट के रूप, ऑब्जेक्ट के रूप में। और अगला सेंटेंस देखो, आई प्रैक्टिस टुडे, मतलब ईडी फॉर्म किसकी बनती है भाई? सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म में ईडी कब लगता है? जो वर्ब होती है। मतलब यहाँ पर एस ई वाला किस फॉर्म में यूज हुआ है? वर्ब के फॉर्म में यूज हुआ है, नाउन के फॉर्म में यूज नहीं हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, आई होप आपको समझ में आया होगा। ठीक है फ्रेंड्स, कोई भी आपको, अ, डाउट रहता है, कोई भी समस्या होती है, आप कमेंट बॉक्स में, अ, लिखा, अ, लिखा कीजिए, मैं डेफिनेटली उसका आंसर दूंगा। ठीक है, अगला वर्ड है कैच एंड होल्ड। देखिए फ्रेंड्स, कैच नाउन भी है और वर्ब भी है। इसी प्रकार होल्ड भी नाउन भी है और वर्ब भी है। कैसे? देखिए, कैच होता है किसी तेजी से आती हुई वस्तु को पकड़ना, वो होता है कैच। जैसे आपने, अ, क्रिकेट मैच में देखा होगा कि जैसे कहीं बॉल जाती है तो फील्डर्स बोलते हैं कैच इट, मतलब बॉल में मोशन है, मतलब बॉल गति करके जाएगी, उसको आपको पकड़ना है, वहाँ हम यूज़ करेंगे कैच का। और होल्ड इट, आपने, आपने गाना सुना होगा, जरा जरा touch me touch me touch me, जरा जरा hold me hold me hold me, मतलब होल्ड करो, पकड़ना किसी चीज़ को। ठीक है, जैसे आपने कोई ऑब्जेक्ट स्टेशनरी है, रुका हुआ, उसको अगर आपने पकड़ा, उसके लिए आएगा होल्ड। ठीक है, तो कैसे कैसे यूज होगा देखिए, आई कॉट द बॉल, यहाँ पर कॉट किस फॉर्म में यूज हुआ है? वर्ब के फॉर्म में। ठीक है, अगला sentence, he had an awesome catch, he had an awesome catch, had क्या है? वर्ब, और वर्ब के बाद क्या आता है उसका? ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर कैच आया ऑब्जेक्ट के रूप में, मतलब ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पर? कैच, और कैच यहाँ पर क्या है? नाउन के रूप में। ठीक है, दोनों तरीके से यूज हो सकता है। अगला देखते हैं होल्ड, होल्ड माय हैंड, जैसे मेले वेले में जाते हैं तो बच्चों को बोलते हैं ना होल्ड माय हैंड, मेरी उंगली पकड़ के रखो, तो होल्ड वर्ब और हैंड ऑब्जेक्ट।
अगला, she release her tight hold on the dog. She released, उसने छोड़ दिया। क्या छोड़ दिया? होल्ड, अपनी पकड़ को छोड़ दिया। ठीक है फ्रेंड्स, तो होल्ड यहाँ पर किसमें आया है? नाउन के रूप में आया है, ऑब्जेक्ट के रूप में आया है। ठीक है, अगला वर्ड देखते हैं। अगला वर्ड प्रैक्टिस की तरह ही है, एडवाइस और एडवाइज। एक में सी ई है और एक में एस ई है। सी ई वाला नाउन की तरह काम करेगा और एस ई वाला वर्ब की तरह काम करेगा। मतलब A D V I C E, advise जब वर्ब की तरह काम करा उसका मतलब है सलाह देना, सॉरी सलाह, और A D V I S E जब वर्ब की तरह काम कर रहा है उसका मतलब है सलाह देना। ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं। He gave a piece of advice to me, उसने क्या दिया मुझे? एक एडवाइस दी। देखो गेव वर्ब है तो यहाँ पे एडवाइस क्या हो गया? नाउन हो गया। नीचे वाले में देखो he subject advise verb, he advised me, तो यहाँ पे कैसे यूज हुआ एडवाइस? वर्ब की तरह यूज हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप ये तीनों वर्ड आपको क्लियर होंगे, प्रैक्टिस, कैच एंड एडवाइस। आगे चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है हमारे पास, एक है अफेक्ट और एक, एक है इफेक्ट। अफेक्ट का मतलब होता है प्रभावित करना और इफेक्ट का मतलब होता है प्रभाव। अफेक्ट यूज होगा वर्ब की तरह और इफेक्ट यूज होगा नाउन की तरह। ठीक है, देखिए your behaviour is affecting me. एक बात मुझे बताओ, I N G किस में लगाते हैं हम? वर्ब के अंदर ही तो लगाते हैं, तो यहाँ कैसे यूज हुआ? वर्ब की तरह। अगर आपने बोल दिया your behaviour is affecting me, गलत हो जाएगा सर। अगला देखो, there is no side effect of drinking water. ठीक है, there is no side effect, तो इफेक्ट क्या है? ये नाउन, वर्ब के बाद आया ना, तो ये क्या है? नाउन। ठीक है, अगला वर्ड देखते हैं। अगला वर्ड है कंप्लेन और कंप्लेंट। कंप्लेन यूज होगा वर्ब की तरह और कंप्लेंट यूज होगा नाउन की तरह। जैसे कंप्लेन का मतलब है रिपोर्ट लिखवाना, शिकायत दर्ज करवाना, और कंप्लेंट का मतलब है शिकायत। देखो कैसे यूज करोगे। He complained about the service, उसने होटल में रूम लिया और होटल की सर्विस अच्छी नहीं थी, तो नीचे आया और मैनेजर को कंप्लेन कर दिया, भाई यार तेरी सर्विस अच्छी नहीं है, है ना, टाइम पे कॉल वॉल नहीं उठाते हो, तो मुझे पानी वानी चाहिए था, तुम लाते ही नहीं हो, ऐसा वैसा। ठीक है, कंप्लेंट, कंप्लेंट का मतलब होता है सिर्फ शिकायत। ही रजिस्टर्ड, अब देखो वर्ब तो यहाँ पे आ गई, अब वर्ब यहाँ पे आ गई तो ये फिर क्या है? ये ऑब्जेक्ट है वर्ब का, मतलब ये क्या है? नाउन है। समझे फ्रेंड्स? अगला, अगला तीन वर्ड है देखो, लॉस, लूज और लूज। ठीक है, लॉस ये नाउन है, इसका मतलब होता है घाटा, ये होता है लॉस वर्ब, मतलब, मतलब खो जाना, कोई चीज़ खो जाना। ठीक है, लूज ढीला डाला, ये है एडजेक्टिव यानी कि विशेषण। देखिए कैसे यूज होगा, he had a big loss, उसको एक बड़ा घाटा हुआ, तो लॉस यहाँ पे कैसे यूज हुआ है? नाउन की तरह, घाटा, समझना, स्पेलिंग्स पे ध्यान देना। अगला है लॉस, डोंट लूज होप, मतलब उम्मीद मत छोड़ो। तो लॉस का मतलब क्या होता है? खोना, छोड़ना, त्यागना, ये सब।
लूज, लूज का मतलब होता है ढीला। वियर लूज क्लोथ्स, ये यूज होता है एडजेक्टिव की तरह। अब बता दूं कि एडजेक्टिव क्या होता है। फ्रेंड्स, एडजेक्टिव का मतलब होता है विशेषण, जो नाउन और प्रोनाउन को स्पेसिफाई करता है, क्वालिफाई करता है, वो होता है विशेषण। जैसे गुड बॉय, बॉय एक लड़का है, किसी का नाम है, वो बॉय कैसा है, अच्छा है, मतलब ये गुड वर्ड किसके लिए आ रहा है, बॉय के लिए आ रहा है। तो गुड क्या हो गया, विशेषण, एडजेक्टिव हो गया। ऐसे ही क्लोथ्स नाउन है और लूज क्या हो गया, एडजेक्टिव। तो लूज एडजेक्टिव है, लॉस वर्ब है और लॉस क्या है, नाउन है। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे दो वर्ड, एक तो है टॉ और टो। टो करके ले गया, बोलते ना कि वो ट्रैफिक वाले आए, मेरी गाड़ी टो करके ले गए, टी ओ डब्ल्यू। देखो स्पेलिंग अलग अलग है, तो ये वर्ब है, ठीक है, इसका मतलब है गाड़ी कैरी करके ले जाना। They towed my car to the police station, मेरी कार टो करके ले गए, ये चीज़ अलग है। और टो, ये पैर वाला टो, यानी कि जैसे अंगूठा होता है ना, वो वाला टो है ये, ठीक है। He hit me on the toe, उसने मुझे टो पर मारा, मतलब अंगूठे के एकदम टो जो पॉइंट होता है उस पर मारा। तो टो नाउन के रूप में अलग है और वर्ब के रूप में अलग है। वर्ब के रूप में इसका मतलब है कि गाड़ी टो उठा के ले जाना, और टो का मतलब है अंगूठे का आखिरी हिस्सा। ठीक है, अगला देखते हैं। अगला एक वर्ड है राइड। फ्रेंड्स, राइड किया जाता है दो, दो पहिए वाली चीज़ों को, जैसे बाइसाइकिल को, बाइक को, और जानवरों के लिए भी राइड आता है, हॉर्स राइडिंग, कैमल राइडिंग, ये सब। ठीक है, देखिए he is riding a bike, वो एक बाइक चला रहा है, तो राइड आएगा दो पहियों के लिए और ड्राइव आएगा चार पहियों वाली चीज़ों के लिए। ठीक है, ओके, ये तो यहाँ कैसे यूज हुआ है, वर्ब की तरह। We will go for a ride, देखो गो वर्ब हो गया तो राइड यहाँ पे क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, ऑब्जेक्ट मतलब नाउन हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे राइड नाउन है और यहाँ पे राइड क्या है, वर्ब है। अगला देखिए, ड्राइव भी वर्ब और नाउन की तरह यूज होता है। He is driving his car, यहाँ पे ड्राइविंग वर्ब है। और अगला देखिए, come for a long drive, यहाँ पे ड्राइव क्या है सर, कम वर्ब हो गया और ड्राइव क्या हो गया, ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे ड्राइव है ऑब्जेक्ट। ठीक है फ्रेंड्स, अगला देखते हैं। अगला एक वर्ड है सिंक और ड्रॉन, दोनों का मतलब डूबना है, दोनों वर्ब की तरह यूज होते हैं। सिंक का मतलब है किसी निर्जीव वस्तु का डूब जाना, वो कहलाएगा सिंक, या किसी जानवर का डूब जाना वो कहलाएगा सिंक। ठीक है, लेकिन ड्रॉन किसी आदमी का डूब जाना, वो कहलाएगा ड्रॉन। ठीक है, कैसे, एग्जाम्पल देखो, a horse sank in the river yesterday, एक हॉर्स जो है वो पानी में डूब गया, बह गया उसके साथ, उसके लिए आएगा सिंक। देखो हॉर्स की जगह भी है ना, मेनली पर्टिकुलर निर्जीव वस्तु के लिए आता है, तो हॉर्स यहाँ से काट की कोई और निर्जीव वस्तु लिख सकते हैं, जैसे अ कार, कार लिख सकते हैं आप यहाँ पर, या और भी कोई चीज़ लिख सकते हैं जो भी कोई ऑब्जेक्ट हो। ड्रॉन आता है लोगों के लिए, है ना, डूबना। Four people drown in the flood, बाढ़ आई और बाढ़ के अंदर क्या है, चार लोग डूब गए।
ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आया होगा तीनों का मतलब टो, राइड और सिंक का। ठीक है, अगला वर्ड देखते हैं। अगला एक लास्ट वर्ड है हैंग। देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही कंफ्यूजिंग भी है। देखो फ्रेंड्स, ये वर्ब है, इसकी first form hang, second form hanged और थर्ड फॉर्म है हैंग्ड। इसका मतलब है फांसी पे लटकाना। और सेकंड वाली हैंग, हंग और हंग, इसका मतलब है दीवार पे कोई चीज़ टांगना या लटकाना। जैसे आप आए और आपने शर्ट टांग दिया दीवार पे, है ना, खूंटी पे टांग दिया, उसमें आएगा ये वाला हैंग। किसी को फांसी पे लटकाया उसमें आएगा हैंग्ड। ठीक है, जैसा आप बोलते ना हैंग हिम टिल डेथ, तो ऐसे थोड़ी बोलते हैं हंग हिम टिल डेथ, है ना। देखो फर्स्ट फॉर्म दोनों के सही है, फर्स्ट फॉर्म हैंग है, लेकिन सेकंड फॉर्म इसकी हैंग्ड, थर्ड फॉर्म हैंग्ड और इसकी है हंग और हंग। इसका मतलब टांगना, इसका मतलब फांसी पर लटकाना। तो एग्जाम्पल देखिए, he was hanged till death, उसको फांसी मतलब उसकी मृत्यु हो जाने तक लटकाया गया फांसी पर। हैंग्ड मतलब लटकाना, थर्ड फॉर्म यूज हो रही है, पैसिव का सेंटेंस है ये। अगला देखिए, I hung a painting on the wall. I hung ये वर्ब है, कौन सी फॉर्म है ये? सेकंड फॉर्म। देखिए फ्रेंड्स, थर्ड फॉर्म हो नहीं सकती क्योंकि थर्ड फॉर्म जब जब आती है उसके साथ हमेशा कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब आएगी, जैसे हैज़ आएगा, हैव आएगा, हैड आएगा। ठीक है, तो हमने पहचान लिया कौन सी फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है। सेकंड फॉर्म हमेशा अकेले आती है, थर्ड फॉर्म कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब लेके आएगी। तो ये कौन सी फॉर्म है, सेकंड फॉर्म। आई हंग, क्या क्या लटकाया मैंने, एक पेंटिंग लटकाई, तो पेंटिंग यहाँ पे क्या हो गया, ऑब्जेक्ट। ये हंग क्या हो गई, वर्ब। इसका मतलब क्या हुआ, चीज़ों को लटकाना। ठीक है फ्रेंड्स, तो धन्यवाद इसके लिए। प्लीज़ हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ठीक है, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो के ऐसे ही अपडेट्स मिलते रहें आपको, उसके लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। ठीक है, धन्यवाद।